Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो हम बात करने जा रहे हैं India women versus Bangladesh women world cup ODI match जो कि खेला जाएगा सेडन पार्क हैमिल्टन में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, कौन से चेंजेस हो सकते हैं, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। आ, सो बात करते हैं वेन्यू की। सो सेडन पार्क में मैच होने वाला है हैमिल्टन में, और यहाँ पे कल के मैच में भी बारिश के चांसेस हैं। सो आई होप ये मैच जो है वो पूरा होए, अदरवाइज ये मुझे लगता है मैच में थोड़ा सा डिले हो सकता है या फिर थोड़ा शॉर्ट भी हो सकता है मैच, जैसा हमने आज का मैच देखा था। सो अगर आप लोग नए हैं सो आप हमारे साथ Telegram Channel पर जुड़ जाइए। ये हमारा Telegram Channel है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा, सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के, और कोई Fantasy Fortune के नाम से पैसे मांगे सो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसी वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। सो बात करते हैं यहाँ पर हैमिल्टन में अभी तक ना छह मैच हुए हैं इस आ, इस वर्ल्ड कप में। सो स्टार्टिंग के जो मैचेस थे ना वो काफी ज्यादा वहां पर रन्स बन रहे थे। अगर पहले मैच में भी देखो ऑस्ट्रेलिया ने 310 बनाए थे, फिर न्यूजीलैंड ने भी 260 किए थे, इंडिया ने भी आ, 317 किए हैं। लेकिन जो रिसेंट मैचेस हो रहे हैं ना वहां पर जो है स्पिन काफी ज्यादा देखने को हमें मिल रही है। और अगर इवन कोई से भी ग्राउंड पे यहाँ पर अगर न्यूजीलैंड के मैचेस देखो जहां पर भी दो से तीन मैच हो चुके हैं वहां पर स्पिन जो है वो अच्छी हो रही है। आज के मैच में भी यहाँ पर वेस्ट इंडीज और पाकिस्तान का जो मैच था वहां पर अच्छी खासी टर्न हमें देखने को मिल रही थी। सो स्पिनर्स जो है वो क्रूशियल रोल जो है प्ले कर सकते हैं। एवरेज फर्स्ट इनिंग जो स्कोर रहा है वो 239 रहा है, और यहां पर बैटिंग फर्स्ट करते करने वाली टीम को ज्यादा एडवांटेज रहा है, उन्होंने चार मैच जीते हैं और बैटिंग सेकंड यानी कि चेजिंग टीम ने दो मैचेस जीते हैं। बात करते हैं इंडिया की, तो यहाँ पर एक चेंज जो अगर टीम चाहे तो कर सकती है वो है दीप्ति शर्मा को वापस ला सकती है इन प्लेस ऑफ या शेफाली वर्मा या फिर भाटिया। लेकिन कंसिडरिंग अगर मैच छोटा होता है सो वर्मा खेलेंगी क्योंकि हिटर रहेंगी टॉप पे, और फिर हो सकता है कि दीप्ति शर्मा को लाया ना जाए, लेकिन दीप्ति शर्मा वैसे आइडियली टीम में होनी चाहिए। सो यहाँ पर जो शेफाली वर्मा, भाटिया और दीप्ति शर्मा से कोई दो प्लेयर जो है खेलने वाले हैं। बात करते हैं Bangladesh की, सो यहाँ पर कोई खास चेंज होता हुआ नजर नहीं आएगा, जो टीम लास्ट मैच में खेली थी वो ही इस मैच में खेलनी चाहिए। बात करते हैं Fan2play ऐप की, लीडर बोर्ड ला रहा है आईपीएल में, जिसमें 12 जो विजेता होंगे वो वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया में T twenty world cup final देखने का उन्हें मौका मिलेगा। सो डाउनलोड कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में, FORTUNE रेफर कोड है, काफी अच्छा मौका आपके लिए रहेगा। आ, समझ लेते हैं पॉइंट्स टेबल को, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है फॉर क्रिकेट फैंस स्पेशली कि क्या चल रहा है वर्ल्ड कप में और कौन कौन सी टीम जो है क्वालिफाई कर सकती है। अब देखो यार, यहाँ पर आज जो वेस्ट इंडीज जो मैच हारी है ना, वो इंडिया के लिए बहुत फ़ायदेमंद रहा है। मतलब अगर इंडिया को अपने दोनों मैच अगर जीत जाती है तो काफ़ी हद तक जो है इंडिया पहुंच जाएगी, ठीक है। सो यहाँ पर वेस्ट इंडीज अगर एक मैच जीतती है सो वो आठ पे पहुंच जाएगी पॉइंट्स पे। सो यानी कि वेस्ट इंडीज को अगला मैच जीतना है, लेकिन इंडिया का रन रेट काफ़ी अच्छा है जो हेल्प करेगा। लेकिन इंडिया का जो फाइनल मैच है ना, वो इंडिया का अफ्रीका से है, ये एक चीज़ है, और वो फाइनल मैच ही होगा, लास्ट डे होगा वो जो मैच मैच में। सो वो वाला मैच जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। मुझे लगता है इंग्लैंड जो है वो पहुंच जाएगी, क्योंकि इंग्लैंड के जो मैच है वो Bangladesh और पाकिस्तान से रहते हैं। सो यहाँ पर इंडिया के चांसेस अभी हैं। सो इंडिया को ये मैच जीतना काफ़ी ज़रूरी है। सो आई होप कि बारिश से कोई गड़बड़ ना हो और इंडिया आसानी से मैच जीत जाए। सो बात करते हैं टीम इंडिया की। सो यहाँ पर जो है ओपन करती हुई नजर आ जाएंगी शेफाली वर्मा। सो शेफाली वर्मा जो है ओपन कर सकती हैं यहाँ पर Smriti Mandhana के साथ। अगर शेफाली वर्मा को नहीं खिलाया जाता, आइडियली वो खेलनी चाहिए कल के मैच में, लेकिन नहीं खिलाया जाता सो भाटिया जो है वो ओपन करने आ जाएंगी। शेफाली वर्मा लास्ट मैच में अच्छे टच में नजर आ रही थी, जो शॉट लगाया वो भी सीधा हाथों में चला गया, लेकिन थोड़े अच्छे टच में नजर आ रही थी। और अगर फॉर्म में वापस आना है तो Bangladesh के अगेंस्ट अच्छा कर सकती है। और अगर ये मैच छोटा होता है तो शेफाली वर्मा काफी इंपॉर्टेंट आपके लिए बन जाएगी। ग्रैंड लीग में तो आप इन्हें कैप्टन जरूर ट्राई कर लेना, स्मॉल लीग में भी एक अच्छी डिफरेंशियल पिक बन जाएगी, क्योंकि आ, काफी कम लोग इन्हें ट्राई करने वाले हैं। Smriti Mandhana की बात करें सो कल के मैच में एक अच्छी पिक बनेगी, कैप्टन वाइस कैप्टन की बहुत अच्छी चॉइस रहेगी स्मॉल लीग में, और काफी लोग इनको कैप्टन वाइस कैप्टन करेंगे और अच्छी चॉइस भी रहने वाली है। भाटिया की बात करें, अगेन एक डिफरेंशियल प्लेयर, क्योंकि देखो यहां पर इंडिया के अगर आप आ, देखो तो काफी लोग जो है ना वर्मा को लेंगे ना भाटिया को लेंगे, लेकिन मैच छोटा भी हो सकता है। और आप ये भी देखो सामने जो है Bangladesh की टीम है, जो अच्छी टीम है, ऐसा नहीं है कि बेकार है, लेकिन as compare to other teams वहां पर इंडिया जो है टॉप ऑर्डर फायर कर सकता है। सो और भाटिया जो है ना हर मैच में पॉइंट्स देकर आ रही हैं, मोस्ट ऑफ द टाइम्स में ना उन्हें स्टार्ट मिला है। पिछले मैच में भी तिहत्तर पॉइंट दिए हैं, उससे पहले तेरह वो फ्लॉप रहा था, लेकिन दो मैच जो है सैंतालीस और बत्तीस। सो जो है मतलब टच में नजर आ रही हैं और इनिंग्स बड़ी खेल सकती हैं। सो एक आपके लिए अच्छी पिक बन जाएगी अगर पूरे पचास ओवर का मैच होता है तो। मिताली राज लास्ट मैच में फॉर्म में आ गई थी और ये ऐसी खिलाड़ी हैं अगर एक बार फॉर्म में आ जाए ना तो यार ये काफी खतरनाक है, फिर ये लगातार रन करती हैं। अगर वही देखो काफी कुछ डिपेंड करेगा कि यार मौसम कैसा है। अगर पचास ओवर का मैच है और इंडिया पहले बैटिंग कर रही है तो मिताली राज आपकी टीम में होनी चाहिए, क्योंकि ये जल्दी से विकेट थ्रो नहीं करती हैं और फिर ये रन कर देंगी, ठीक है। लेकिन अगर इंडिया चेस कर रही है तो आप इनको ड्रॉप कर सकते हो, और अगर जो है मैच छोटा हो जाता है बारिश के चलते तो उस केस में आप ड्रॉप कर सकते हो, ठीक है। हरमनप्रीत कौर की बात करें, अगेन ये समझना अगेन फिर जरूरी है कि अगर टी ट्वेंटी मैच होता है तो हरमनप्रीत कौर इंपॉर्टेंट बन जाएगी, लेकिन अगर टीम फिफ्टी ओवर का मैच है उसमें भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि वहां बैटिंग आ जाएगी। और टी अगर कम ओवर का होता है मैचेस, जैसे आज हुआ था टी ट्वेंटी हो गया था, अगर कम ओवर का हो जाए मैच तो उस केस में हरमनप्रीत को प्रमोशन मिल जाएगा। मुझे लगता है आ, मिताली राज से पहले जो है हरमनप्रीत कौर आ सकती है, ध्यान रखना है। लेकिन अगर इंडिया चेस कर रही है ना तो आप हरमनप्रीत कौर को ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। ऋचा घोष की बात करें, काफी अच्छे विकेट कीपर हैं।
विकेट कीपिंग से पॉइंट्स दे सकती हैं, प्लस एंड में आके हिटिंग भी करके दे सकती हैं। सो डिसेंट पिक है, आप चाहें तो बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। स्नेह राणा की बात करें, स्पिन काफी हो रही है, आज भी हमने देखने को मिला स्पिन, निदा दार ने भी विकेट्स निकाले हैं आज। सो यहाँ पर स्नेह राणा एक अच्छा क्रूशियल रोल प्ले कर सकती है, प्लस लोअर ऑर्डर में बैटिंग भी करती हैं। सो एक आपके लिए अच्छी पिक बन जाती हैं। पूजा वस्त्राकर की बात करें, सो लगातार पॉइंट्स दे रही हैं, बैटिंग से भी बॉलिंग से भी। सो एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, आपकी टीम में होनी चाहिए। झूलन गोस्वामी इंडिया की बेस्ट बॉलर हैं, सबसे ज्यादा विकेट्स हैं और कल के मैच में मुझे लगता है स्विंग मिलनी चाहिए इनको और मतलब इंपॉर्टेंट बन जाएगी। सो मैं झूलन गोस्वामी को कल के मैच में जरूर लेकर जाऊंगा, अगर स्पेशली अगर इंडिया पहले बॉलिंग करती है। मेघना सिंह की बात करें, ये ऐसी खिलाड़ी है जिसके ऊपर किसी भी मैच में किसी ने भी ध्यान नहीं दिया है और लोग इनको प्रेफर नहीं करते हैं, लेकिन आप इन्हें ले सकते हो। मोस्ट ऑफ द मैचेस में इन्होंने विकेट्स निकाले हैं, आप खुद देख सकते हैं। पिछले में उनतीस पॉइंट, छियानवे, इकहत्तर, अट्ठारह वाले मैच में नहीं मिला था, लेकिन उससे पहले पैंतालीस पॉइंट। तो हर मैच में विकेट्स निकाल रही हैं ऑलमोस्ट और एक अच्छी फास्ट बॉलर है जो स्टार्टिंग में ओवर करती है और Bangladesh स्टार्टिंग के में विकेट गिर सकते हैं। सो मेघना सिंह जो है आपके लिए अच्छी डिफरेंशियल बन जाएगी। रा, राजेश्वरी गायकवाड़ की बात करें, सो स्पिन को क्योंकि आ, मदद मिल रही है, सो गायकवाड़ जो है वो डेडली हो सकती हैं, विकेट्स निकाल सकती हैं। सो यहां पर एक अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस बन जाएगी स्मॉल लीग में। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करें, सो Smriti Mandhana है, मिताली राज, हरमनप्रीत कौर, पूजा वस्त्राकर, गोस्वामी और गायकवाड़ जो है इंडिया की तरफ से इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। बात करते हैं Bangladesh की, तो यहाँ पर सुल्ताना ओपन करती हुई नजर आ जाएंगी। शमीमा सुल्ताना हर मैच में ठीक ठाक पॉइंट दिए हैं, ओपन कर रही हैं प्लस विकेट कीपिंग कर रही हैं। सिलेक्शन इनका भी ज्यादा नहीं है, लेकिन एक अच्छी पिक आपके लिए बन जाएगी क्योंकि ओपन भी कर रही है और एक आप Bangladesh अगर आप सात प्लेयर इंडिया के लेना चाहते हो तो उस केस में आप Bangladesh का विकेट कीपर सेलेक्ट कर सकते हो। बात करें शर्मीन अख्तर की, सो अच्छी बैटर हैं, कुछ दो तीन में से दो बार अच्छी इनिंग भी खेल चुकी हैं। सो एक अच्छी पिक और डिफरेंशियल पिक बन जाएगी क्योंकि मेजोरिटी जो लोग है वो हक के साथ जाने वाली है, फरगना हक के साथ। आप चाहो तो अख्तर को भी ले सकते हो, बुरी पिक नहीं है। टीम की अगर बेस्ट बैटर की बात करें जाए तो वो है फरगना हक। हर मैच में इन्होंने लगभग पॉइंट्स दिए हैं, पैंतालीस हो, बानवे, इकसठ, बीस। सो एक अच्छी बैटर है और स्पेशली अगर Bangladesh के लिए इंपॉर्टेंट बन जाएगी, अगर टीम पहले बैटिंग करती है तो उस केस में काफी इंपॉर्टेंट बन जाती है। निगर सुल्ताना टीम की कैप्टन है। आ, ये अगर देखा जाए जो तीनों बैटर हैं, मतलब कि यहाँ पर शमीना सुल्ताना है, निगर सुल्ताना है और यहाँ पर ऋचा घोष। अगर सिर्फ बैटिंग बैटिंग देखो ना तो यार सुल्ताना के पास सेकंड डाउन की बैटिंग आ जाती है और अच्छी ये बैटिंग कर लेती है, लेकिन ये विकेट कीपिंग नहीं कर रही। और यहाँ पर जो है वुमेन्स मैच में ना विकेट कीपर का अच्छा खासा रोल बन जाता है क्योंकि विकेट्स अगर गिरते हैं तो वहां पर विकेट कीपर जो है इंपॉर्टेंट बन जाता है। लेकिन अगर आप एज अ बैटर देख रहे हैं तो आप सुल्ताना, निगर सुल्ताना को अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं। रुमाना अहमद की बात करें तो बैटिंग भी कर लेती हैं, बॉलिंग भी कर लेती हैं। स्मॉल लीग में आप इनको भी कैप्टन वाइस कैप्टन कंसीडर कर सकते हैं, Bangladesh के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगी।
रितु मोनी की बात करें सो स्टार्टिंग काफ़ी अच्छी हुई थी, काफ़ी अच्छी ऑलराउंडर है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट्स दे सकती हैं, लेकिन अब जैसे जैसे टूर्नामेंट आगे बढ़ रहा है सो स्पिनर्स का रोल जो है वो ज़्यादा हो रहा है और फास्ट बॉलर्स को ओवर पूरे नहीं कराए जा रहे हैं, सो ये चीज़ देखने वाली होगी। फहीमा खातून की बात करें सो फर्स्ट मैच जो इन्होंने खेला था उसमें तीन विकेट निकाल लिए थे, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था, लेग स्पिनर है और अच्छी बॉल करती हैं, एक आपके लिए डिफरेंशियल प्लेयर बन सकती हैं इस मैच में, क्योंकि काफ़ी कम लोग इन्हें ट्राई करेंगे, लेकिन अच्छी बॉलर हैं। सलमा खातून की बात करें तो एक अच्छी आपको लोअर ऑर्डर में बैटिंग भी करके दे देती हैं और अपने ओवर पूरे करती हैं। अगर टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये बन जाती हैं। जहानरा आलम की बात करें, इस टीम की फास्ट बॉलर हैं, काफ़ी अच्छी बॉलर हैं, लेकिन ओवर्स जो है पूरे नहीं मिल रहे हैं रिसेंट टाइम्स में। लोअर ऑर्डर में बैटिंग भी कर रही हैं लेकिन ज़्यादा ओवर इन्हें नहीं मिल रहे हैं। अगर यहाँ पर मैच हो जाता है टी ट्वेंटी, मतलब कि टी ट्वेंटी मतलब बार बार टी ट्वेंटी निकल रहा है क्योंकि आज का टी ट्वेंटी हुआ, मैच हो जाता है छोटा मतलब पच्चीस छब्बीस ओवर का, सो आप आलम को ट्राई कर सकते हो उस केस में ये, और स्पेशली अगर बॉलिंग कर रही है तो। अगर पचास ओवर का पूरा मैच होता है तो स्पिनर्स पर ज्यादा फोकस करना है, फास्ट बॉलर्स पर उतना नहीं। नहीदा अख्तर की बात करें तो पहले आ, कुछ मैचेस में बिल्कुल फ्लॉप, लेकिन लास्ट मैच में एक सौ आठ पॉइंट्स देकर आ रही हैं, उस बेसिस पर स्पिनर हैं, आप बिल्कुल अपनी टीम में ले सकते हैं। लोअर ऑर्डर में लास्ट मैच में रन्स भी कर लिए थे, सो एक मैच की परफॉर्मेंस के लिए काफी लोग इन्हें अपनी टीम में लेंगे, आप भी बिल्कुल अपनी ले सकते हैं टीम में, क्योंकि लास्ट मैच में ओवर भी करे थे और विकेट्स भी निकाले हैं, रन भी करे हैं, सो बिल्कुल आप अपनी टीम में जरूर ले सकते हैं। बात करें फरिया इस्लाम की, सो यहाँ पर पहले मैच में तीन विकेट्स निकाले थे, उसके बाद से विकेट नहीं मिला है। ग्रैंड लीग में ही रिकमेंड करूंगा, स्मॉल लीग में उतना नहीं करूंगा। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें सो यहाँ पर आ, फरगना हक हैं, निगर सुल्ताना है, रुमाना अहमद हैं, रितु मोनी, सलमा खातून और यहाँ पर नहीदा अख्तर जो है टीम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी। Small league captain vice captain की बात कर लेते हैं, सो Smriti Mandhana, रुमाना अहमद, पूजा वस्त्राकर और यहाँ पर गायकवाड़ को आप captain vice captain small league में कर सकते हैं। ग्रैंड लीग की बात करें सो झूलन गोस्वामी, यहाँ पर शेफाली वर्मा, भाटिया और अगर इंडिया पहले बैटिंग कर रही है और मैच पूरा हो रहा है सो मिताली राज काफी आपके लिए अच्छी पिक बन जाएगी। चलिए चलते हैं dream11 team की तरफ। सो हमारे पास विकेट कीपिंग सेक्शन में तीन ऑप्शन है, निगर सुल्ताना है, ऋचा घोष है, शमीना सुल्ताना है। सो यहाँ पर आप तीनों में से किसी को भी ले सकते हैं। ऋचा घोष जो है वो विकेट कीपिंग के काफ़ी अच्छे पॉइंट्स दे सकती हैं, प्लस लोअर ऑर्डर में हिटिंग भी कर लेंगी। निगर सुल्ताना मिडिल ऑर्डर में अच्छी बैटिंग कर लेती हैं। मैं यहाँ पर जो है शमीना सुल्ताना के साथ गया हूँ क्योंकि ओपन प्लस विकेट कीपिंग करके दे देंगी मुझे। ऋचा घोष को लेना चाहता हूँ लेकिन इंडिया के ऑलरेडी मैं सात प्लेयर लेने वाला हूँ, सो उस केस में मैं Bangladesh के विकेट कीपर के साथ जा रहा हूँ। यहाँ पर बैटिंग सेक्शन में जो प्लेयर सबसे इंपॉर्टेंट हो जाएंगी वो है Smriti Mandhana.
यहाँ पर हरमनप्रीत कौर की बात करें, अगर टीम चेस कर रही है, मतलब कि इंडिया चेस कर रही है, तो उस केस में मैं हरमनप्रीत को ड्रॉप कर दूंगा। लेकिन अगर इंडिया पहले बैटिंग कर रही है तो हरमनप्रीत जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएंगी। सो मैं अभी के लिए हरमनप्रीत कौर के साथ जा रहा हूं। यहां पर मिताली राज हैं जो अगेन बैटिंग फर्स्ट करते हुए, और अगर मैच पूरा हो रहा है तो उस केस में इंपॉर्टेंट है, तब मेरी टीम में रहेंगी, क्योंकि ये विकेट जल्दी नहीं देती और लास्ट मैच में अच्छा खेल के आ रही हैं और ये ऐसी खिलाड़ी हैं एक बार फॉर्म में आ जाएं तो फिर लगातार रन करती हैं। सो उस केस में मैं इनको ट्राई कर लूंगा, अदरवाइज नहीं। यहाँ पर फरगना हक हैं, मैंने अभी के लिए क्या किया है, मैंने यहाँ पर भाटिया के साथ गया हूं। अगर यहाँ पर शेफाली वर्मा सपोज करो भाटिया जो है वो ओपन करती हैं तो भाटिया आ जाएंगी, अगर वर्मा ओपन करती है तो वर्मा, और अगर इंडिया पहले बैटिंग कर रही है, मतलब सॉरी बाद में बाद में बैटिंग कर रही है, तो उस केस में मैं भाटिया और वर्मा दोनों के साथ चला जाऊंगा। ठीक है, सो यहाँ पर अभी के लिए हमने ये तीन पिक लिए। फरगना हक को ट्राई कर सकते हो यहाँ से, और यहाँ पर अख्तर को भी ट्राई कर सकते हो। अभी चलते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। सो जो दो प्लेयर मैं लेने वाला हूँ यहाँ से वो है स्नेह राणा और रुमाना अहमद। रितु मोनी को ट्राई कर सकते हो, अच्छी ऑलराउंडर है। यहाँ पर दीप्ति शर्मा खेलती हैं, सो मस्ट हैव पिक बन जाएगी, मेरी टीम में ज़रूर होंगी। बात करते हैं बॉलिंग में। सो बॉलिंग में जो मैं प्लेयर लेके जा रहा हूं वो यहाँ पर गायकवाड़ हैं, सलमा खातून को मैंने लिया है, वस्त्राकर को भी लिया है और यहाँ पर झूलन गोस्वामी को भी लिया है। मेघना सिंह एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर है, ध्यान रखना, विकेट्स निकाल सकती हैं। अब एक प्लेयर की चॉइस बन जाती है, उसमें हमारे पास काफ़ी ऑप्शंस हैं। यहाँ पर अख्तर हैं जो पिछले मैच में पॉइंट्स देकर आ रही हैं, यहाँ पर आलम है जो टीम की फास्ट बॉलर अच्छी है, लोअर ऑर्डर में रन भी कर सकती है, लेकिन स्पिनर्स को क्योंकि मदद मिल रही है तो शायद उतने ओवर ना मिले। और यहाँ पर खातून है जो अच्छी लेग स्पिनर है, और हमारे पास यहाँ पर बैटिंग सेक्शन से हक को भी ले सकते हैं और यहाँ पर अख्तर के साथ भी जा सकते हैं। सो मैंने अभी के लिए क्या किया है, यहाँ पर अगर Bangladesh की पहले बॉलिंग आती है तो मैं एक एक्स्ट्रा बॉलर लेके जाऊंगा। सो वो मैं जो है यहाँ पर खातून के साथ मैं जाऊंगा अगर Bangladesh की पहले बॉलिंग आती है। अगर Bangladesh की पहले बैटिंग आती है तो उस केस में हम एक बैटर जो है उनका बढ़ा देंगे। सो ये स्मॉल लीग की टीम बन रही है, इसमें एक से दो चेंजेस हो सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन टॉस, क्योंकि कल के मैच का टॉस काफी क्रूशियल होगा, कितने ओवर का होता है वो भी देखने वाली बात बन जाती है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं। सो यहाँ पर काफी अच्छे ऑप्शन है। मैं यहाँ पर मंदना के साथ कैप्टन और वाइस कैप्टन जो है वो मैंने गायकवाड़ को रखा है। सो ये बन रही है मेरी स्मॉल लीग की टीम। बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो उससे पहले मैं आपको Fan2play ऐप की टीम दिखा देता हूं। ये सेम जो है टीम रहेगी मेरी Fan2play ऐप की। यहाँ पर आ, वैसे इस मैच में कोई क्रेडिट का इशू नहीं है, लेकिन यहाँ पर कोई क्रेडिट का इशू नहीं आता है और आप यहाँ पर पांच ऑलराउंडर भी लेकर चल सकते हैं और दो बैट्समैन या दो बॉलर के साथ भी खेल सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में FORTUNE रेफर कोड है, उसके थ्रू डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए चलते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की तरफ।
सो, ये मेरी ग्रैंड लीग टीम नंबर वन है। इसका लॉजिक समझ लो ये है कि इंडिया अगर पहले बॉलिंग कर रही है स्पेशली उस केस में सो मैं इंडिया के पूरे पांचों बॉलर के साथ जा रहा हूँ। गायकवाड़ को कैप्टन रखा है और इंडिया की ओपनर अगर यहाँ पर शेफाली वर्मा ओपन कर रही है सो वो अदरवाइज यहाँ पर इस टीम में भाटिया आ जाएंगी, उनको हम वाइस कैप्टन रख लेंगे या फिर मंदना को भी कर सकते हैं। सो ये बन गई मेरी टीम नंबर वन जो आउट एंड आउट इंडिया के फेवर में बन रही है, ठीक है। अगर यहाँ पर इंडिया की पहले बैटिंग आती है सो उस केस में एक बॉलर को ड्रॉप करके हम वन डाउन वाला बैट्समैन ले लेंगे। सो ये बन गई team number one. Team number two की बात करते हैं। सो ये जो है हमने थोड़ा सा इसमें जो है फास्ट बॉलर पे इंडिया के चार बैट्समैन को लेके चले हैं और कीपर भी इंडिया का। ये टीम अच्छी रहेगी अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है। सो यहां पर गोस्वामी को आ, कैप्टन और वाइस कैप्टन जो है रुमाना अहमद को मैंने रखा है। सो आप इसी तरीके से मल्टीपल टीम्स बना सकते हैं। मोस्टली टीम्स में फोकस करना कि इंडिया के आ, फेवर में रहो। आप अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है सो आप इंडिया के चार बैटर और तीन बॉलर लेके जा सकते हो, और अगर इंडिया पहले बॉलिंग करती है सो आप तीन से चार बॉलर और दो से तीन जो है बैटर इंडिया के लेकर जा सकते हो। सो इसी तरीके से आप मल्टीपल टीम्स बना सकते हैं। सो स्मॉल लीग की टीम ये रहेगी। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। सो टेलीग्राम पर जुड़ना जुड़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। सो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, साथ के साथ कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसके थ्रू जुड़ जाइएगा। और साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए और कमेंट करके बताओ क्या लगता है कि इंडिया क्वालिफाई कर जाएगा, जो साउथ अफ्रीका वाला मैच है उसमें क्या लगता है जीत जाएगी या नहीं। सो कमेंट करके जरूर बताना। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you guys.